एक बूंद जो निकल कर बादलों की गोद से थी अभी एक बूंद कुछ आगे बड़ी सोचने फिर फिर यही जी में लगी आख क्यों घर चोड़ कर मैं यो कड़ी बेटा इस कवीता में हमें बूंद की व्यथा के बारे में बताया गया है जब बूंद बरसने वाली होती है तो उसकी मन में प्रश्न आता है कि वह अपना बादल रूपी घर छोड़ कर क्यों जा रही है दैव मेरी भाग्य में है क्या बदा मैं बचूंगी या मिलूंगी धूल में या जलूंगी गिर अंगारे पर किसी चूपड़ूंगी या कमल के फूल में वह इश्वर से मन ही मन प्रश्न करती हुई पूछती है कि हे भगवान मेरे भाग्य में क्या लिखा हुआ है मैं बचूंगी या धूल में मिल जाओंगी या फिर किसी जलते हुए अंगारे पर गिर जाओंगी या फिर किसी कमल के फूल के उपर गिर जाऊंगी वहें अपने मन ही मन में प्रश्न करती हुई बोलती है कि मैं बचूंगी या फिर मेरा अस्तित्म खतम हो जाएगा बेटा आज के लिए इतना ही आप इस कवीता को रीड करें थैंक्स